इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बड़ौत विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी राहुल कश्यप। जानते हैं इनसे, युवा है, युवा जोश है, युवा शक्ति है इनके साथ, तो किस तरीके से चुनाव को आगे बढ़ा रहे हैं और क्या इनके चुनावी मुद्दे होंगे, किस तरीके से पार्टी को आगे बढ़ाएंगे। राहुल जी, पार्टी ने आप में विश्वास जताया है और आपको प्रत्याशी बनाया है, सबसे पहले क्या कहेंगे?
सबसे पहले तो मैं कांग्रेस पार्टी को धन्यवाद देता हूँ, शीर्ष नेतृत्व को धन्यवाद देता हूँ कि कांग्रेस पार्टी ने इस कश्यप समाज के ऊपर अपना भरोसा जताया और इस कश्यप समाज के बच्चे को अपना कैंडिडेट बनाया। और जैसे आप देख रहे हैं, इस भारत देश की सबसे जो बड़ी पार्टी है वो कांग्रेस पार्टी है। कुछ दिनों से उत्तर प्रदेश के अंदर नहीं इन्होंने चुनाव लड़े, गठबंधन के साथ चुनाव लड़े, लेकिन बहन प्रियंका गांधी के नेतृत्व में अब की बार पूरे उत्तर प्रदेश की सभी विधानसभाओं पर कैंडिडेट चुनाव लड़ रहे हैं और पब्लिक के अंदर, जनता के अंदर इतना उत्साह है कि वो मैं बयान नहीं कर सकता।
अच्छा अंकित जी, समय कम बचा हुआ है और आप युवा है, अनुभव तो मैं नहीं कह सकता क्योंकि आप लंबे समय से पार्टी से जुड़े हुए हैं, किस तरीके से प्रचार प्रसार में लगे हैं और किस तरीके से आगे की योजना बनाई है?
इस उत्तर प्रदेश के अंदर परिवर्तन का ही संकल्प है और कांग्रेस ही विकल्प है, इससे अलावा कोई विकल्प नहीं है। इस टाइम अगर बात करें इस प्रदेश का तो छोड़ो, इस देश का नाश इन सत्ताधारी पार्टियों ने कर दिया है। इस समय इस उत्तर प्रदेश के अंदर कोई भी विकल्प नहीं है, केवल और केवल कांग्रेस पार्टी विकल्प है।
अंकित जी, आपके सामने दो बड़ी दिग्गज पार्टियां भी हैं, क्योंकि बीजेपी सत्ता में रही है और कहीं ना कहीं विकास के दम पे वो आगे चुनाव लड़ रहे हैं उनके प्रत्याशी, और सिटिंग विधायक रहे हैं कृष्णपाल मलिक, लंबे समय से पुराने राजनीतिज्ञ हैं, और उसके साथ साथ आरएलडी और सपा का गठबंधन, तो अपने आप को कहाँ देख रहे हैं?
मैं अगर विकास की जो आप बात कर रहे हैं और सत्ताधारी पार्टी के विधायक की बात कर रहे हैं, क्या किया बताओ उन्होंने? इस कश्यप समाज के लिए क्या किया है? कश्यप समाज के लिए कुछ नहीं किया। ये झूठ, झूठी सरकार है, झूठे इसके लोग हैं, निकम्मी सरकार है ये। खुद यो इस प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घोषणा की थी कि इन सत्रह जातियों का आरक्षण लागू कर दो। मुख्यमंत्री ने खुद घोषणा की, लेकिन कोई मुझे बता दे कि एक एक भी व्यक्ति का प्रमाण पत्र बना नहीं बना। तो ये तो इतनी झूठी सरकार है, बहुत झूठ बोलती है। बता दो उन्होंने क्या किया। ये तो कांग्रेस पार्टी के जो काम किए उन्होंने, उन्हें बेचने के लिए लगे हैं, उन पर अपनी मोहर लगाने के लिए लगे हुए हैं।
तो अगर विधानसभा की बात करें, विधानसभा में लगभग बाईस हज़ार प्लस कश्यप वोट है या अधिक है?
इस बड़ौत विधानसभा में कश्यप समाज की चालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी वोट है, जो हमने गिनती की है गांव-गांव जाके। जो बाईस हज़ार, तीस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार बताते हैं, वो इस समाज को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये समाज आगे ना बढ़े। लेकिन अब हम ऐसा होने नहीं देंगे। हमने गांव-गांव जाके गिनती कर रखी है कि चालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी वोट इस कश्यप समाज की है। जिस गांव के आप कहते हो उस गांव के मैं आपको लिस्ट देता हूं, इस गांव में इतनी वोट है हमारी।
अंकित जी, कहा जाता है कि कश्यप समाज भाजपा के साथ है।
भाजपा के साथ था, लेकिन भाजपा ने तो, भाजपा पार्टी ने तो इस समाज के साथ गद्दारी की है, इस समाज को धोखा दिया है। बताओ पूरे उत्तर प्रदेश में कितनी सीटों पर भाजपा ने कश्यप समाज को प्रत्याशी बनाया है? हमने तो निस्वार्थ वोट दी थी, लेकिन हमारे साथ में इस सरकार से ज़्यादा किसी ने निकम्मापन नहीं किया जितना इस सरकार ने किया, जितना धोखा इस सरकार ने दिया है। अब हम जागरूक हो गए हैं। वो एक स, एक समय था, एक लहर थी, उसमें लोग बाग हमारे समाज के भी, सभी समाज के सभी वर्ग के आदमी बह गए थे, लेकिन अब समाज जागरूक है और इस सरकार को अब हम दिखा देंगे कि इस बड़ौत विधानसभा में कश्यप समाज है। और ये सीट आज इस चैनल के माध्यम से बताता हूं, ये सीट बड़ौत विधानसभा की हम जीत के कांग्रेस को समर्पित करेंगे।
अंकित जी, इतनी छोटी सी उम्र में आपको ये बड़ी जिम्मेदारी मिली है, राहुल जी आपको बड़ी जिम्मेदारी मिली है, तो अंकित जी आपको इस थोड़े समय में बड़ी जिम्मेदारी मिली है, तो किस तरीके से आप इस जिम्मेदारी को निभाएंगे और आपका राजनीतिक जो पिछला इतिहास बात करें तो क्या है?
मैं जिम्मेवारी निभाने वाला कौन होता हूँ? मेरा पूरा समाज, पूरा कश्यप समाज और जितने भी हमारे साथ में छोटी-छोटी जातियाँ जुड़ी हुई हैं, उसमें आप प्रजापति समाज ले लो, आप ठाकुर समाज ले लो, आप बढ़ई समाज ले लो, पाल, सैनी, गडरिये, सब को हमने अपने साथ जोड़ रखा है। अब से छः महीने पहले तो हमने पूरी विधानसभा की पंचायत कर दी थी। अब से छः महीने पहले अपने गांव में पूरी विधानसभा की पंचायत कर दी थी हमने कि हम चुनाव के मैदान में हैं, और सभी बिरादरियों ने मुझे समर्थन दिया था और उनके आशीर्वाद से टिकट प्राप्त हुआ है, उनकी हिम्मत के बलबूते टिकट प्राप्त हुआ है।
अच्छा, अगर बैकग्राउंड प्रोफाइल की बात करें तो दर्शकों को बताएंगे कि आपका बैकग्राउंड है?
बैकग्राउंड मुझे राजनीति में आए हुए पाँच सात साल हुए हैं अभी, और पिछले अभी जो चुनाव गए हैं जिला परिषद के, मैंने जिला परिषद का चुनाव भी लड़ा है अभी।
सत्ताधारी पार्टी के कुछ नेताओं ने मुझे ज़बरदस्ती चुनाव हरवाया जिला पंचायत का। इस चीज़ का दुख इस कश्यप समाज को ही नहीं, इस पूरे क्षेत्र को है कि एक बालक के साथ में, एक बच्चे के साथ में इस सत्ताधारी पार्टी ने कितनी नाइंसाफ़ी की है। मैं तो जीता हुआ कैंडिडेट था, 81 वोट से मुझे ज़बरदस्ती करके हराया इन लोगों ने। तो इस समय इस इस चीज़ का दुख इस पूरे समाज को है, इस पूरे क्षेत्र को है और इससे इसी दुख के लिए हम सब एक है और हम इस सत्ताधारी पार्टी को यहाँ नस्त नाबूद करेंगे और यहाँ पर कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में, बहन प्रियंका गांधी के नेतृत्व में यहाँ कांग्रेस पार्टी की सरकार बनाएंगे।
राहुल जी, समाज को क्या संदेश देना चाहेंगे?
समाज को संदेश तो मेरा यही है, समाज तो हमारा एक है, उसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। समाज को तो मैं यही संदेश देना चाहता हूँ कि अपने साथ में जितनी हमारी और अदर जगह जाति है, जितने हमारे छोटे समाज हैं, सभी को हम अब तक एक साथ जोड़ के और सभी को एक साथ लेके और इतनी अच्छी जीत कराए, इतनी अच्छी जीत कराए कि आने वाले टाइम में इस इतिहास में इस कश्यप समाज का नाम लिखा जाए।
तो शुक्रिया राहुल जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये थे हमारे साथ राहुल कश्यप, जो बड़ौत विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी है। और अगर इन्होंने बताया, इनके अनुसार अगर बात करें, कश्यप समाज की अगर बात करें तो बड़ौत विधानसभा में चालीस हज़ार वोट ये बता रहे हैं। और बैकग्राउंड की बात करें तो युवा जोश है, युवा शक्ति के साथ चुनाव लड़ रहे हैं। अभी पिछला जिला पंचायत का चुनाव लड़ा था जो मात्र 81 वोट से ये हारे थे। कहीं ना कहीं इनका कहना है कि ये राजनीतिक नेताओं का एक चक्रव्यूह था, उसमें इनको फंसाकर हरा दिया गया। लेकिन अब की बार बड़ौत विधानसभा सीट से कांग्रेस को जीत दिलाने का ये दम भर रहे हैं और कह रहे हैं कि अब की बार बड़ौत विधानसभा सीट से कांग्रेस की ही जीत होगी।